कर देगा सबको रोशन, कुछ ऐसा चमकेगा तू।
एकादशी पर चावल खाना क्यों वर्जित है?
पौराणिक उत्तर पे जाएंगे तो अलग कारण है और वैदिक उत्तर पे जाएंगे तो अलग कारण है। पौराणिक कारण ये है कि उस दिन हम मानते हैं कि मेधा नामक ऋषि जो है, उनकी दुर्गा देवी शक्ति जो थी वो उनका वध करने के लिए उद्धृत हुई, वो क्रोधित थी। तो मेधा नामक ऋषि ने उस दिन अपना आत्मोत्सर्ग कर लिया और उनका जो मृत शरीर का अंश था वो धरती में समा गया, है ना। और उस धरती में समाने से दो अन्न उत्पन्न हुए, एक था चावल और एक थी जौ। जौ को क्या कहते हैं, बारले। तो इसीलिए भारतीय पद्धति में इसलिए आप देखेंगे तो जौ और चावल ये दोनों हम हवन में हविष्य के रूप में इस्तेमाल करते हैं, है ना। तो वो इसीलिए क्योंकि चावल और जौ जो है वो हम उनको मेधा ऋषि का से उत्पन्न है वो, समझ रहे हैं आप बात को मैं क्या कह रहा हूँ। और इसीलिए एकादशी के दिन चावल खाना यानी मेधा ऋषि के मांस या रक्त का भक्षण करने जैसा है। तो ऋषि के कुछ प्रश्न ही नहीं उठता हम लोगों के लिए वो, तो इसीलिए उसको हम, और उस दिन एकादशी का दिन था जिस दिन मेधा ऋषि ने आत्मोत्सर्ग किया। ये पौराणिक कारण है। वैदिक दृष्टि से अन्न ये सिर्फ भात है, मतलब चरु। वेदों में चावल को चरु से हम उसको उद्धृत करते हैं, तो चरु ही अन्न है। और एकादशी के दिन सनातन वैदिक धर्मियों को अन्न वर्जित है, मतलब इसके लिए कोई गर्भिणी या गर्भिणी तो करना ही नहीं है खैर कोई, लेकिन गर्भिणियों के पति छोड़िए, भारत में हर जितना हिंदू धर्मी है उन सबको अगर कोई एक व्रत करना है वो है एकादशी। तो एकादशी के दिन अगर आप हिंदू हैं और अगर आप भात खा रही हैं, मतलब चावल खा रही हैं, तो आप चरु मतलब अन्न का भक्षण कर रही हैं। जैसे हम ब्राह्मण हैं, चित्रावली करके भोजन करते हैं, तो चित्रावली आपको पता होगा थाली के साइड में हम वो तीन ग्रास निकालते हैं, चार ग्रास निकालते हैं, वो पानी घुमाते हैं, आपने कभी ब्राह्मणों को देखा होगा, उसके बाद भोजन प्रारंभ करते हैं। तो उसमें भात जिस दिन नहीं उस दिन चित्रावली नहीं निकालनी, क्योंकि भात को ही अन्न माना गया है सिर्फ। तो इसीलिए अन्न भात है, मतलब चावल है। और एकादशी के दिन अगर आप चावल खा लेंगे तो आप अन्न का भक्षण कर रहे हैं, जो हिंदू धर्म में करना नहीं चाहिए एकादशी के दिन।
इस वीडियो में हमने जाना।
अपनी हैप्पी, पॉजिटिव और मिरेकुलस प्रेगनेंसी के लिए आज ही डाउनलोड कीजिए कृष्णा कमिंग गर्भ संस्कार ऐप।